जय हिंद साथियों। दोस्तों, PUBLIC CARRIER YouTube channel की तरफ से मैं विनोद एक बार फिर से आप लोगों का मोस्ट वेलकम करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि धरने का लगभग आज तिरसठवां दिन है। वहाँ बच्चे लगातार प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लगातार बच्चे सरकार को जगाने की कोशिश कर रहे हैं कि सरकार यदि नींद से जाग जाए तो इन बच्चों की तरफ जरा देख ले, जो लगातार धरने को लेकर आगे बढ़ रहे हैं और तरह-तरह की विपत्ति आपत्तियों का सामना करते हुए बस एक उम्मीद और आशा की किरण लेकर के भाई सरकार एक ना एक दिन उनकी बात ज़रूर सुनेगी। सरकार नहीं सुनेगा तो कोर्ट उनकी बात ज़रूर सुनेगा। इसी उम्मीद के सहारे वहाँ पर मैदान में टिके हुए हैं हमारे जाबाज टू स्टार, भावी टू स्टार। उनको मैं टू स्टार कहूँ तो गलत नहीं है, क्योंकि आप लोगों ने जिनको चुन के बैठाया है ना, उनमें इस तरीके की काबिलियत नहीं थी जितने हमारे जो इको गार्डन में भावी उम्मीदवार बैठे हैं दरोगा पद के लिए, उनके अंदर जितनी काबिलियत है। समझना चाहोगे कैसे? तो समझ लो। UPSI एक मुहिम, इन बच्चों ने जो नकली दरोगा बने हैं वो बाद में इन्वेस्टिगेशन करेंगे, इन्होंने तो पहले ही इन्वेस्टिगेशन कर दिया और पहले ही इन्वेस्टिगेशन करके प्रवेश पत्र, उनके प्रीवियस रिजल्ट, यहां तक कि उनका जो पुराना रिकॉर्ड है वो भी खं-, खंगाल दिया। ये सोचिए, जब ये ऐसी इन्वेस्टिगेशन टू स्टार मिलने से पहले कर सकते हैं तो जब इनको टू स्टार की ट्रेनिंग मिल जाएगी ना, तो किस प्रकार की इन्वेस्टिगेशन ये करेंगे कहा नहीं जा सकता। किस प्रकार का काम ये करेंगे, दमदार ही काम करेंगे। और आप लोगों ने जो चोर भर्ती कर ली है ना, 80% के समथिंग में है, एक बार ऐसा ही इन्वेस्टिगेशन करा के तो देखो, तब पता चलेगा क्या इन्वेस्टिगेशन करेंगे वो। जब खुद धांधली से लग के आए ना तो धांधली ही करेंगे और ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे वो। क्यों आपने अमिताभ ठाकुर जी को बंधक बना दिया घर में ही कि घर से बाहर नहीं जा सकते? ये मैं नहीं कह रहा, वो खुद कह रहे हैं इस बात को, खुद ने कबूला उन्होंने। उनकी वीडियो देखिए यूट्यूब पर पढ़िए जाके कि मुझे घर में ही कैद कर दिया गया, शाम को ही मुझसे ये कह दिया गया कि भाई 20 जून को इको गार्डन में मत जाओ। क्यों नहीं जाए वो इको गार्डन में?
हर आदमी फ्री है इंडिया के अंदर, तो क्यों आप लोगों ने उनकी सिक्योरिटी बढ़ाई? आपको कौन सा डर है भाई? किसको बचाना चाह रहे हैं आप? कौन सा मेंबर है ऐसा? भर्ती बोर्ड का कोई मेंबर तो नहीं है, या फिर कंपनी को बचाना चाह रहे हैं? धांधली तो स्पष्ट जब ही दिख गई थी जब एक धांधली भरी हुई कंपनी को, जो कि पहले ही बैन हो चुकी थी उत्तर प्रदेश में 2017 में UPSI के एग्जाम में, फिर से उसे आमंत्रण दिया कि एक बार फिर से धांधली करिए, चार पैसे आप कमाते हैं, चार पैसा हमें भी कमाइए और मिलके इंटरेस्ट लेते हैं, बच्चों को परेशान करते हैं। 135 वाले बच्चे का भी नंबर नहीं आया। क्यों नहीं आया भाई? कुछ ना कुछ तो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं गलत रहा होगा ना, ठीक है ना। इसलिए आप लोग थोड़ा सा गौर करके देखिए, आप लोगों को आपका उत्तर मिल जाएगा। जो बच्चों का साथ देने के लिए पहुंचता है, या तो आप लोग उसे बंधक बना देते हो या उस पर आप लोग रौब जमाते हो। विवेक सर बच्चों का साथ देने के लिए पहुंचे, आप उन्हें गाड़ी में उठा के ले गए, तरह तरह की यातनाएं दी, विवश कर दिया उनको कि बच्चों के सामने आकर वो ये कहें कि भाई सरकार ने हमारी सारी मांगें मान ली हैं, एसआईटी इन्वेस्टिगेशन होगी। कहाँ गई वो एसआईटी इन्वेस्टिगेशन? तो यानी कहने का मतलब विवेक सर को बच्चों ने तभी पहचान लिया था कि इनको प्रेशराइज किया गया है। ऐसे ही अमिताभ ठाकुर आप लोगों का साथ देने के लिए आए बच्चों का, उनको पहले ही घर में बंधक बना दिया। क्यों भाई? किस चीज का डर है तुम्हें? किस चीज का? अगर आप लोग धांधली में लिप्त नहीं है तो एसआईटी जांच कराने में फर्क कौन सा पड़ रहा है? 10 से 15 दिन में सबकी एसआईटी जांच हो जाएगी, रिजल्ट आ जाना चाहिए था और रिजल्ट आपको देना ही नहीं चाहिए था। आप लोगों ने जल्दी इसलिए ही की है कि पूरी भर्ती लिप्त है। मेरे संज्ञान में इतना भी है कि 135 वाला बच्चा जिसके 135 क्वेश्चन तक सही थे, 131 क्वेश्चन तक सही थे, उनका भी नंबर नहीं आया फाइनल लिस्ट में। क्यों? क्योंकि आपने चोर 145 वाले इतने भर रखे हैं जिसका कोई हिसाब नहीं। मेरी इस वीडियो पर उन चोरों में से कोई ना कोई कमेंट जरूर करेगा और करते भी हैं, तो मैं नहीं डरता भाई आपसे। आप 2 स्टार बन जाओ, 3 स्टार बन जाओ, कुछ भी बन जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता मेरे ऊपर। कभी सोच रहे हो, क्योंकि यदि आपके अंदर हिम्मत जज्बा था तो मेहनत से लेते ना। बीस-बीस हजार में इतनी औकात गिर गई UPSI के पेपर की कि बीस-बीस हजार तक में UPSI का पेपर बिक गया। 15 लाख, 10 लाख, 12 लाख, 8 लाख, 7 लाख, इनमें तो बिका ही है, इनमें तो बिका ही है। बीस-बीस हजार रुपए में बिक गया 2 स्टार का पेपर। को एग्जाम हो रहा था या फिर खेल हो रहा था, फिर भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी कहते हैं कि कोई धांधली नहीं हुई है।
कोई धांधली नहीं हुई है। केशव प्रसाद मौर्य जी ये कहते हैं कोई धांधली नहीं हुई है। इतना कुछ सबूत होने के बाद भी, इतना कुछ होने के बाद भी आपकी आंखें नहीं खुल रही कि कुछ हुआ है कि नहीं हुआ। 20 तारीख इको गार्डन में अमिताभ ठाकुर जी को पहुंचना था, लेकिन उनको पहुंचने नहीं दिया। अब किसान और जवान एक साथ आए हैं। कहने का मतलब तालान जी को, अनिल तालान जी को वहां पर बच्चों ने जब वो पहुंचे हैं तो भाई उनका बहुत ही ज़्यादा बच्चों ने शुक्रिया अदा किया कि किसान एक जवान का साथ देने के लिए पहुंचा है, तो ये कितनी बड़ी बात हो सकती है। अब कुछ लोग, मैंने इससे जो पिछली वीडियो डाली थी उनको भी मतलब गलत ठहरा रहे हैं। तो कहने का मतलब अरे चोरों कम से कम ये तो सोचो कि वो आप लोगों का साथ देने के लिए वहां पर पहुंचे हैं, ठीक है ना। राजनीतिक रोटी सेकने के लिए नहीं पहुंचे, वो राजनीतिक पार्टी से जुड़े हुए नहीं हैं, वो किसान लोग हैं, आप लोगों का सपोर्ट करने के लिए पहुंचे हैं। और ऐसा ही नहीं है कि यहीं जब जब कोई भी बात बिगड़ी है तब तब सीमा पर जवान और देश में किसान, इन दोनों ने मिलकर लोहा लिया है। तो कहने का मतलब आप लोग समझ जाइए, UPSI वालों जो पिचानवे सौ चौंतीस सेलेक्ट हो गए हो ना तुम धांधली से, आप में से सभी नहीं हुए, हो सकता है 30-40% इसमें से ईमानदारी से सेलेक्ट हुए हो। ईमानदारी वालों से हमारा कोई लेना देना नहीं है भाई, ना उनके लिए हम ये स्पीच ये भाषण दे रहे हैं। ईमानदार हो तो बहुत बढ़िया, खुशी की बात है, ईमानदारी से सिलेक्शन लिया है तो बहुत खुशी की बात, ठीक है ना। हम केवल ये नहीं चाह रहे कि RE-EXAM करवाओ, एसआईटी इन्वेस्टिगेशन करवाओ, चोरों को बाहर निकालो और जो योग्य उम्मीदवार है ना उनको अंदर लो, ठीक है ना। इतना चाह रहे थे हम शुरू से आखिर तक ही, और प्रत्येक बच्चा यही चाह रहा था। लेकिन बात बनते बनते बिगड़ते बिगड़ते रिजल्ट आंसर की सब देकर फिनिश कर दिया मामला कि कहीं बात बिगड़ ना जाए, कहीं बात बिगड़ ना जाए। अभी बहुत सारे ऐसे जो वकील हैं हमारे साथ लगे हैं, UPSI की इस भर्ती को लेकर वकील लगे हैं, किसान लगे हैं। राकेश टिकैत जी की भी सुन रहे हैं, वो 4 साल वाले प्रोटेस्ट के साथ साथ में शायद इसे भी हैंडल करेंगे। वकील साहब भी आ गए हैं और विधु भूषण कालिया जी ये भी हमारे मामले को अटेंड कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हमारे मामले में जान है, ये बात पक्का है। भर्ती बोर्ड को डर है कि बेटा अगर कैसे करके बात बिगड़ गई तो सारा जो पैसे का खेल है ना वो खराब हो जाएगा, ये बात है। और एक बात रही है, सुप्रीम कोर्ट तक जाने का ये मुद्दा जो है दोस्तों हम रखते हैं। सुप्रीम कोर्ट तक हम नहीं, हमारा कोई भाई बंधु जरूर जाएगा, कोई यूट्यूब चैनल वाला जरूर जाएगा, कोई ना कोई सुप्रीम कोर्ट तक जरूर जाएगा। और चोरों अगर आप लोग पकड़ में आ गए ना तो फिर देखना आपकी पिलाई कैसे होती है। मैं तो ये कहूं आप लोगों में से प्रत्येक चोर पकड़ा जाए, पता तो चले कि कैसे आप लोगों ने धांधली के माध्यम से नौकरी ली है। देखिए, इतना ही कहना चाहूँगा मैं आज की इस वीडियो के जरिए। तो कहने का मतलब यह है, RE-EXAM होने के पूरे चांस रहेंगे अगर कोर्ट आप लोगों की बात पूरे निष्पक्ष तरीके से सुनता है, सारे सबूतों को देखता है और आप फैसला आपके हक में आने की पूरी पूरी उम्मीद है। 18 जुलाई को नेक्स्ट हियरिंग है और फिर उसके बाद में 10 को है। 18 जुलाई को लखनऊ फर्स्ट बेंच वाली और इलाहाबाद बेंच की 10 जुलाई को हियरिंग है। इसके बाद में पूरा निष्कर्ष निकल के सामने आएगा कि आगे इस भर्ती में क्या हो सकता है, किस तरफ ये रुख अख्तियार करने वाली है। यहां भी बात बनती बिगड़ती है तो फिर सुप्रीम कोर्ट में रिट दायर जरूर की जाएगी, ठीक है ना। तो कहने का मतलब इस भर्ती को अभी दबा के रगड़ा जाएगा, चिंता ना करिएगा, अभी ये फाइनल नहीं हुई है, ठीक है ना। चलिए भैया इतना कहूंगा, जय हिंद।